नमस्कार, आप देख रहे हैं Jansamvad news और मैं हूं आपका दोस्त राजेश। आज घोषित हुए घोसी के उपचुनाव के नतीजों के बाद जहां बीजेपी के खेमे में मायूसी पसर गई है, तो वहीं सपा का खेमा पूरे जोश और उत्साह में नजर आ रहा है और सपाई जमकर जश्न मनाने में अभी से जुट गए हैं। घोसी में जीत के बाद सपा मुखिया अखिलेश और विवादों के महाराज स्वामी प्रसाद मौर्य ने क्या कहा है, यह भी हम वीडियो में आपको आगे बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप यह जान लीजिए कि घोसी उपचुनाव के रण में अब तक आखिर हुआ क्या है। समाजवादी पार्टी छोड़कर भाजपा में शामिल हुए दारा सिंह चौहान ने 15 जुलाई को समाजवादी पार्टी और अपनी विधायकी से इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद यह सीट खाली हो गई थी। फिर 8 अगस्त को घोसी सीट के लिए उपचुनाव का ऐलान हुआ। 10 अगस्त से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हुई, जिसके लिए अंतिम तिथि 17 अगस्त को रखी गई थी। चुनाव प्रचार 30 सितंबर तक चला और 5 सितंबर को वोटिंग हुई थी। उस चुनाव में सपा ने सुधाकर सिंह को तो वहीं भाजपा ने वर्तमान विधायक दारा सिंह चौहान को ही अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया था। यह मुकाबला केवल दारा सिंह चौहान और सुधाकर सिंह के बीच ही नहीं था, बल्कि यह मुकाबला एनडीए और इंडिया गठबंधन के लिए भी नाक की लड़ाई बन गया था, जिसमें दोनों बाजी मारना चाहते थे। घोसी उपचुनाव में सीएम योगी और समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव की प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई थी। भाजपा ने तो उपचुनाव में मंत्रियों की पूरी फौज ही उतार दी थी। घोसी सीट पर बीजेपी के लिए 26 मंत्री और 60 से ज्यादा विधायक ने प्रचार किया था। सीएम योगी आदित्यनाथ ने भी घोसी में चुनावी जनसभा की थी, तो वहीं समाजवादी पार्टी की तरफ से अखिलेश यादव ने शिवपाल यादव समेत कई नेताओं को चुनावी रैलियां करने के लिए मैदान में उतार दिया था। शिवपाल तो नामांकन बाद से ही घोसी में डटे रहे। अपने प्रत्याशी के लिए शिवपाल यादव ने डोर टू डोर कैंपेन भी किया था। बीजेपी ने पिछड़ी जात के वोटरों को साधने के लिए ओम प्रकाश राजभर को, निषाद वोटरों को साधने के लिए डॉक्टर संजय निषाद को, कुर्मी वोटरों को साधने के लिए ए के शर्मा और स्वतंत्र देव सिंह को, ब्राह्मण वोटरों को साधने के लिए डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक और मुस्लिम समाज के पसमानदा वोटरों को साधने के लिए दानिश आजाद अंसारी को घोसी के रण में उतार दिया था। लेकिन इनका जादू कुछ खास चलता हुआ नजर नहीं आया। यह चुनाव बहुत से मंत्रियों के बड़े बड़े दावों की अग्नि परीक्षा भी थी, जिसके सकारात्मक परिणाम देने में मंत्री फिलहाल फेल ही साबित हुए हैं। घोसी उपचुनाव की गिनती की शुरुआत में बैलेट काउंटिंग में बीजेपी के दारा सिंह चौहान ने बढ़त बना ली थी, लेकिन ईवीएम से काउंटिंग शुरू होते ही समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी सुधाकर सिंह इतने आगे निकल गए कि दारा सिंह चौहान के मतों का आंकड़ा कभी उनके पास तक पहुंच ही नहीं पाया। पहले राउंड में ही सुधाकर सिंह ने 178 वोटों की लीड ले ली थी। इसके बाद हर राउंड में जीत का ग्राफ बढ़ता ही चला गया और इस तरह समाजवादी पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी पर एक बड़ी जीत सुनिश्चित कर ली। समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी सुधाकर सिंह ने बयालीस हजार छह सौ बहत्तर वोटों से दारा सिंह चौहान को हराकर करारी शिकस्त देकर आने वाले लोकसभा चुनावों के लिए सपा की ओर से चुनावी शंखनाद कर दिया है।
घोसी में समाजवादी पार्टी प्रत्याशी सुधाकर सिंह की जीत से सपा मुखिया अखिलेश यादव बहुत गदगद हो गए हैं। अखिलेश ने कहा है कि जीता तो सपा का भले ही एक विधायक ही है, लेकिन हारे कई दलों के भावी मंत्री हैं। जीत को लेकर अखिलेश यादव ने कहा कि सपा की ये जीत झूठे प्रचार और जुमला जीवियों की एक बड़ी पराजय है। ये दल बदल घर बदल करने की सियासत करने वालों की भी एक बड़ी हार है। उन्होंने कहा कि ये नतीजा भाजपा का अहंकार और घमंड को चकनाचूर करने वाला है। ये एक ऐसा चुनाव है जिसमें इंडिया टीम है और पीडीए की रणनीति। जीत का हमारा ये नया फार्मूला सही साबित हुआ है। घोसी की जनता को धन्यवाद, सुधाकर सिंह को जीत की बहुत बहुत बधाई। स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा कि हम तो पहले से ही बोल रहे थे कि इस चुनाव में समाजवादी पार्टी की एक बड़ी जीत होने वाली है। सपा की यह जीत बता रही है कि जिस तरह से लोगों ने दल बदलकर घोसी की जनता का अपमान किया है, ये उसी का बदला है। संजय निषाद के बयान पर शिवपाल यादव ने बड़ा पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि संजय निषाद को कोई जाकर बता दे कि ये इंडिया that is Bharat है, जहां हर भारतीय भारत माता की संतान है और एक संतान, हर एक संतान सम्मानित नागरिक है।